Hello, welcome back. आज मैंने कुशन्स के कवर बनाए हैं, जैसा कि आप video में देख रहे हैं कि मैं नाप ले रही हूँ। मैंने उनको इंची टेप को कुशन के इर्द गिर्द राउंड में देखिए, जैसे ये थर्टी नाइन इंचेस है, लेकिन इसमें सिलाई का मार्जिन रख के मैंने फोर्टी फोर्टी लिया है। और दूसरी साइड से जैसे मैं नाप ले रही हूँ, ये फोर्टी फोर इंचेस लिया है, लेकिन ये फोर्टी थ्री इंचेस है। तो मैंने actually forty two and half था और फोर्टी थ्री लेके चलो तो मैंने एक इंच और एक्स्ट्रा लेके सिलाई मार्जिन ले लिया है। अब ये जो लाइनिंग का पीस है, मैंने कुशन्स के नीचे लाइनिंग भी लगाई है। अब वो जो पूरा मैंने वो मेजरमेंट से लाइनिंग लेके उनके दो पीस कर लिए। तो जैसे ये ऊपर आप पीस देख रहे हैं, मैंने सिलाई लगा के लिया है। ये एक ही पीस को मैंने और इसमें पाँच इंच की पट्टी लगाई है। अब ये लाइनिंग के जो मेज़रमेंट से ही हम सारे कुशन्स के कवर जो है वो cutting करेंगे। मेरे पास चार कुशन्स हैं, चारों को मैं ऐसे पीसेस अलग अलग पीसेस जोड़ के उनको बनाऊंगी। जैसे आप देख रहे हैं लाइनिंग के ऊपर ये पिंक कलर का जो मैंने पीस रखा है, वो छोटा पीस है, उसके इर्द गिर्द ये गोल्डन कलर का जो पीस लगा रही हूँ। इस तर, इसी तरह से मैं इनको सिलाई करूँगी। तो ऐसे ये एक छोटा पीस है और देखिए मैं उनको पिन अप कर रही हूँ ताकि सिलाई करते टाइम मैं भूल ना जाऊँ कि आ, मतलब कैसे इनको सिलाई करना है। तो इस तरह मैंने इनको पिन अप कर लिया है। अभी मैं ये मैंने पूरे चारों के चारों पीस एक्चुअली cutting कर लिए हैं। video लंबी ना हो जाए इसी कारण मैंने ये जो थोड़ा एक पीस ही आपको दिखाया है। और ये जो मैंने फर्स्ट जो पहले काटा था वो मैं अभी सिल रही हूँ। ये सिंपल पीस है जो मैंने लाइनिंग आपको बताई थी आ, cutting करके, वो वैसे ही लाइनिंग ऊपर रख के ऐसे ही दो पीस मैंने जो कपड़े के cutting कर लिए थे। अब ये मैंने लाइनिंग इनको लगा ली है। एक ये ग्रीन कलर का कपड़ा है, ये उसकी लाइनिंग है जो पहले सिल सिल रही थी मैं पिंक कलर का, वो आ, उसके नीचे भी पिंक कलर की लाइनिंग लगाई है। ये कपड़ा सिल्क का है, वो थोड़ा लूज़ रहता है इसलिए इधर उधर भागता है, इस कारण मैंने इनको लाइनिंग दी है। तो लाइनिंग में ये बहुत ही अच्छे दिखेंगे। तो लाइनिंग लग चुकी है। ये देखिए जो मैंने सिलाई लगाई थी लाइनिंग पे, ये बड़ा पीस है। तो छोटा पीस पिंक वाला है और ये बड़ा पीस है जो मैंने, मैं सिलाई कर रही हूँ। इसी तरह ही मैंने सभी जो कुशन कवर है सबको इसी इसी तरह ही मैंने लाइनिंग लगा के चारों ओर सिलाई लगा ली थी। इस तरह चारों ओर मैंने इसको आ, सिलाई कर लिया है। अब ये दो पीस बन गए हैं। आ, इनको ये सीधा साइड लेके बड़े वाले पीस को सीधा लेके और जो छोटा वाला पीस है उसका दोनों को सीधी साइड मैच करके इनके ऊपर ऐसे दोनों को बिछा के इनको सिलाई कर देना है। तीन तरफ़ से सिलाई करना है इसको। इस तरह लाइनिंग जो उसके साथ मैंने अटैच की है उसको ध्यान में रखते हुए मैंने इस तरह ये पीसेस को जोड़ दिया था। ये जो यहाँ पे एंड होता है, ये मैं आपको दिखाऊँगी बाद में। अभी यहाँ से मैं कंप्लीट कर लूँ पहले। सिलाई पहले लगानी थी, मैं भूल गई, इसलिए अभी लगा रही हूँ। इसको फोल्ड करके इस तरह से सिलाई लगा लेना है। इस तरह से सिलाई लग चुकी है। अब जो जहाँ से कुशन हम डालते हैं, वहाँ से आपने देखा होगा जो रेडीमेड कुशन्स आते हैं, उसके ऊपर से एक कपड़ा रैप करके उसको बनाया होता है। इसी तरह ही मैं बना रही हूँ। जो मैंने पाँच इंच एक्स्ट्रा जो सिलाई किया था ऊपर पट्टी, उसको इस तरह अंदर फोल्ड करके ऊपर से सिलाई लगा देनी है, जैसा कि आप video में देख रहे हैं। ये एक्चुअली जो पीसेस हैं अलग अलग मेरे पास आ, जैसे मैं कहीं शॉप में जाती हूँ कपड़ा की शॉप में जाती हूँ वहाँ पे मेरे को कोई कलर या कोई पीस ऐसे पसंद आ जाता है कोई टॉप या कुर्ती बनाने के लिए या ब्लाउज़ बनाने के लिए तो मैं वो ले आती हूँ डेढ़ मीटर दो मीटर जैसे होता है। तो कभी कभी ऐसा होता है कि इसके साथ कोई कलर मैच नहीं होता तो ये पीसेस पड़े रहते हैं तो हम कुछ बनाते भी नहीं हैं इसका। तो इस तरह से मैंने ये पीसेस को इस तरह से use कर लिया है। बहुत ही ये सिल्क का कपड़ा है बहुत ही सुंदर ये कुशन्स बनने वाले हैं।
तो video को एंड तक देखें। एक्चुअली मैं इसके चार पार्ट बनाऊंगी ताकि आप अच्छे से देख सकें कि कैसे मैंने इनको पीसेस बना के इनके इनको कैसे कुशन्स में कन्वर्ट किया है। अभी देखिए ऐसे ये कुशन बन गया है। ये ऊपर का कपड़ा जो रैप हो गया है वो एक्चुअली जो सिलाई थी वो थोड़ी दिखती थी, वो ऐसे ऊपर उठती थी क्योंकि कपड़ा सिला का है, कभी सिलाई करते टाइम खिंचाव आ जाता है इस तरह से। तो मेरे पास ये लेस पड़ी थी, मैंने ये एक टुकड़े जैसे लेस के बच जाते हैं, ये दो टुकड़े लेके उनको जोड़ लिया है मैंने। तो अब मैं इनका ये जो ग्रीन वाला है ये छोटा सा था तो मैंने इसका सेंटर करके इसको निशान लगाया, इसको एक साइड पे लगा दिया, उसके दूसरे साइड गोल्डन कलर का पीस उसको पूरा रैप कर दिया जिस तरह video में देख रहे हैं। ये जो लेस है फिर कुशन के दोनों साइड में दिखेगी, जहाँ से कुशन अंदर डालेंगे वहाँ से भी दिखेगी और दूसरा जो सीधी साइड है जो मतलब कि दिखती साइड दिखती है वहाँ पे भी ये लेस दिखेगी। इस तरह से उसको ये थोड़ा ध्यान से लगाना पड़ता है ताकि वो जो नीचे का जो कपड़ा है पिंक वाला उसके वो सिलाई उसके ऊपर ना आ जाए। इस तरह से थोड़ा ध्यान से सिलाई करना पड़ा, इसको थोड़ा टाइम भी लगा था। इस तरह से ये video मैंने बनाया है, देखिए कितना सुंदर लग रहा है। देखिए, thank you for watching.